अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I am sure all are fine. This is Mubashir Iqbal Chauhan, advocate high court and legal lecturer. cpc की सेक्शन वाइज सीरीज़ के अंदर आज हम पढ़ेंगे ऑर्डर ऑर्डर 16 जो कि डील करता है अगर आपने किसी witness को बुलवाना है तो उसको समन कैसे करोगे, किसी एविडेंस को मंगवाना है तो आप कैसे समन करोगे, किसको समन करोगे, और अगर कोर्ट किसी witness को बुलवाती है, समन करती है और वो तामील नहीं करता, कंप्लायंस नहीं करता, आता नहीं कोर्ट में, तो कोर्ट कौन सा प्रोसीजर अडॉप्ट कर सकती है witness को मजबूर करने के लिए? क्या कोर्ट के पास अटैचमेंट ऑफ प्रॉपर्टी के इख्तियारात हैं? मूवेबल को अटैच करेगी या इमूवेबल को अटैच करेगी? किस तरह की प्रॉपर्टी को और कितनी कीमत की प्रॉपर्टी को कोर्ट अटैच कर सकती है, और वो जो अटैचमेंट ऑफ प्रॉपर्टी है वो कैसे रिलीज़ होगी? इन तमाम चीज़ों के बारे में हमें ऑर्डर 16 बताता है। तो अगर आप दावे के अंदर हैं, दावे की प्रोसीडिंग करें, तो ऑर्डर 16 का समझना आपके लिए ख़ासी अहमियत का हामिल है दौरान अटेंडेंस ऑफ witness. शुरू करते हैं हमारा टॉपिक। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले एज यूजुअल अगर आप मेरे YouTube channel law and communication skills के ऊपर नए हैं तो रेड बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में ही बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर दें ताकि ऐसी तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपकी एक्सेस में रहें और उनके नोटिफिकेशन आपको बर वक्त और टाइमली मिलते रहें। मेरी छोटी सी फ़ीस है, उसको ज़रूर फुलफिल कर दिया करें। मेरी फ़ीस आपने तीन स्टेप के अंदर पे करनी है। फर्स्ट, कम से कम दस रुपये डोनेट कर दें। सेकंड, दो लोगों की हेल्प। थर्ड, मेरे और अपने पेरेंट्स के लिए दुआ, अल्लाह ताला उनको सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए। शुरू करते हैं हमारा topic summoning, summoning and attendance of witness, order 16 rule 1, summon to attend to give evidence और produce documents not later than 7 days of the settlement of issue. जब इशू सेटल हो जाए, इशू क्रिएट हो जाए, इशू, जो हमने पहले इसके अंदर वीडियो, जो पहले हमने वीडियो अपलोड की थी फ्रेमिंग ऑफ इशू की, सेटलमेंट ऑफ इशू की, जब इशू सेटल हो गए, फ्रेम हो गए, तो उसके सात दिन से ज़्यादा का टाइम नहीं दिया जाएगा कि सात दिन के अंदर अंदर आपने अपने witness या एविडेंस को कोर्ट के हजूर पेश करना है जिन पर आप रिलायंस कर रहे हैं। दोनों पार्टीज़ को कोर्ट ऑर्डर करेगी कि जिनके पास जो जो भी witness हैं, एविडेंस हैं या डॉक्यूमेंट्स हैं, उनको कोर्ट में प्रोड्यूस किया जाए। इस दौरान जो पार्टी ने अपनी witness लिस्ट दी है या एविडेंस लिस्ट दी है, उसके अलावा उनको परमिट नहीं किया जाएगा इसी के सब रूल टू के तहत। अदरवाइज कोर्ट परमिट, कोर्ट में ग्रांट द परमिशन, बसूरत दीगर अगर कोर्ट परमिशन ग्रांट करती है तो। और साथ में जिन विटनेसेस को कोर्ट में बुलवाना है उनके जो एक्सपेंस हैं वो भी जो बुलवाने वाली पार्टी है वो कोर्ट को पे करेगी। रूल टू ऑर्डर 16 का expense of witness to be paid to court on applying for summon. Summon apply करने के लिए कोर्ट कहती, पार्टी कहती है जी मैंने फलां witness को बुलवाना है, तो उसके लिए कोर्ट से परमिशन लेगी उसको बुलवाने की, समन अप्लाई करवाएगी उसको भिजवाने के लिए, कोर्ट उसको समन भेजेगी उस witness को कि आप अदालत के अंदर पेश हो, अपनी गवाही दें या कोई ऐसा डॉक्यूमेंट्स जो आपके कब्ज़े में है, आपके पोजेशन में है, आपकी ताकत में है, उसको कोर्ट में प्रोड्यूस करें। तो उस गवाह के कोर्ट में आने के जितने भी एक्सपेंस होंगे उन एक्सपेंस को वो पार्टी पे करेगी जो अपनी फेवर में उस गवाह को कोर्ट में बुलवा रही है।
Order thirteen, tender of expense to witness. Tender of expense to witness, tender का मतलब होता है देना, ग्रांट करना, नवाजना। Of expense of witness, witness के जो एक्सपेंस है वो जब समन को इशू करवाया जाएगा, जैसे कि मैंने पिछले सेक्शन में बताया, उसी वक्त कोर्ट में पर्सनली सबमिट करवाना जरूरी है। Procedure where insufficient sum paid, जहां पर इनसफिशिएंट, फॉर एग्जांपल एक witness का खर्चा है जी हज़ार रुपया, पार्टी ने सबमिट करवाया पाँच सौ रुपया, इनसफिशिएंट सम पेड है, जो उसने रकम दी है वो इनसफिशिएंट है, नाकाफ़ी है, तो जो witness का खर्चा आया है कोर्ट उसको ऑब्जर्व करेगी और दोबारा से उस पार्टी से मज़ीद खर्चा भी निकलवाएगी कि जी इधर पाँच सौ रुपये और दो। Time place, rule five, time place purpose of attendance to the specified in summon. जो समन witness को भिजवाया जा रहा है उस समन पर टाइम, किस दिन और किस वक्त कोर्ट में पेश होना है, प्लेस किस जगह पर यह कोर्ट वाक़ है जहां पर पेश होना है आपने, और पर्पस मकसद क्या है कोर्ट में पेश होने का। टाइम, प्लेस और पर्पस, ये तीनों चीज़ें स्पेसिफिकली वहां पर प्रिस्क्राइब करना समन के ऊपर ज़रूरी है कि आपने किस वक्त यानी कि किस दिन कोर्ट में आना है, किस कोर्ट में आना है, किस पर्पज़ के लिए आपको बुलवाया जा रहा है। पर्पज़ लिखना इसलिए ज़रूरी है ताकि witness को पता हो कि मैं किस काम के लिए कोर्ट में जा रहा हूँ, वो प्रिपेयर होकर जाए। अगर कोई डॉक्यूमेंट्स साथ लेकर जाने हैं, आईडी कार्ड की कॉपी, बर्थ सर्टिफिकेट या कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट जो ज़रूरी है उसकी गवाही के दौरान कोर्ट में पेश करना, तो उनको अपने साथ प्रिपेयर करके लेकर जाए। Rule six, summon to produce documents. अगर कोई डॉक्यूमेंट्स प्रोड्यूस करवाना है, witness नहीं, डॉक्यूमेंट। अब फॉर एग्जांपल ये डॉक्यूमेंट्स मेरे पास पड़ा है, इस डॉक्यूमेंट्स को कोर्ट मांग रही है, तो कोर्ट ज़ाहिर बात जब ये डॉक्यूमेंट्स मेरी पोजेशन में है, मेरी पावर में है, मेरे ऑफिस में पड़ा है, तो समन भी मुझे किया जाएगा। तो फिर जो समन मुझे किया जाएगा वो summon as a witness summon नहीं होगा, वो summon as a document summon होगा, यानी कि मुझे हुक्म दिया जाएगा कि मैं ये डॉक्यूमेंट्स कोर्ट में पेश करूं। तो ये डॉक्यूमेंट्स पेश करने का भी जो प्रोसीजर है ये वही witness वाला होगा, एक्सपेंस वगैरह तमाम जो टेंडर चीज़ें हैं वो मुझे अवार्ड की जाएंगी। Rule seven, power to require person present in court give produce give produce the documents and evidence. Any person present in court may be required by the court to give evidence or to produce any documents and they are in his possession or power. ये कोर्ट के पास ये इख्तियार है, पावर है कि वो किसी भी शख्स को रिक्वायर कर सकती है, बुलवा सकती है, उसे डॉक्यूमेंट्स हासिल कर सकती है, उसको एविडेंस देने पर कह सकती है। फॉर एग्जांपल प्लेंटिफ और डिफेंडेंट दोनों ने किसी गवाह का नाम नहीं लिखा, लेकिन कोर्ट कहती है ये बंदा ज़रूरी है, तो कोर्ट उसको भी बुलवा सकती है जबकि उसका नाम ही नहीं witness लिस्ट के अंदर। Service by summon by parties, basically किसी पार्टी का पर्सनली सर्व करना, आम तौर पर सर्विस की जो प्रोसेस ऑफ जो समन की प्रोसेस ऑफ सर्विस है वो वैसे ही होगी जैसे बताया गया, यानी कि कोर्ट्स को अप्लाई करके कोर्ट उसकी सर्विस ऑफ समन करवाएगी। लेकिन अगर पार्टी पर्सनली सर्व करना चाहती है, बंदा मिसाल के तौर पर पार्टी ने जिस witness को कहना है या जिस डिफेंडर को कहना है या जिस और पार्टी को समन करवाना है, वो पार्टी प्लेंटिफ के बिल्कुल साथ वाले घर में रहती है, तो प्लेंटिफ कहता है कि जनाब मैं अगर इसकी किसी एजेंसी के थ्रू प्रोसेस ऑफ समन करवाऊंगा, जो सर्विस करवाऊंगा, तो इस पर दो दिन लग जाएंगे, वो मेरे घर के साथ रहता है, मैं उसको अभी पकड़ा देता हूँ। तो इन एक्सेप्शनल केसेस उसको परमिशन कोर्ट ग्रांट कर सकती है, अदरवाइज़ समन की सर्विस करवाने का वही प्रोसीजर होगा जो ऊपर बता दिया गया है। Service of summon by court, जो सर्विस ऑफ समन है वो बाई कोर्ट किए जाएंगे। कोर्ट के अंदर अप्लाई करना पड़ेगा, फलां चीज़ को, फलां witness को, फलां डॉक्यूमेंट्स को मंगवाना है, उसका जो एक्सपेंस है वो पे करना पड़ेगा, sum of paid of expense, then court उसको समन करेगी। Order nine, time for service summon. Basically इसका टाइम कानून में कोई दर्ज नहीं कि दो दिन होगा, सात दिन, चौदह दिन, लेकिन स्पेसिफिक और सफिशेंट टाइम देना, रीजनेबल टाइम देना ज़रूरी है। फॉर एग्जांपल एक बंदा लाहौर में है, केस चल रहा है लाहौर में, और जिस गवाह को बुलवाना वो ओकाड़े से आ रहा है। अब ये कोई सौ साल पुराना ज़माना तो है नहीं कि एक दिन पूरा लग जाएगा ओकाड़े से लाहौर में आने में या साहिवाल से लाहौर आने में। तो अब ओकाड़े से लाहौर आने में हार्डली एक से डेढ़ घंटा या बहुत खींच कर कर लो तो दो घंटे लग जाते हैं। तो उसको दो तीन दिन का या पाँच दिन का भी अगर टाइम दे दिया जाए तो that is a sufficient. तो इसलिए उसको ये भी नहीं कहा जाएगा कि जो ओकाड़े के एक घंटे का सफ़र है वो आज ही पेश हो। आज हो सकता है वो यूनिवर्सिटी में हो, हॉस्पिटल में हो, अपने किसी ऑफिस में जॉब कर रहा हो, अदारे के अंदर काम कर रहा हो, बिजनेस कर रहा हो, तो उसको रीजनेबल टाइम देना ज़रूरी है ताकि वो अपनी भी जो उसके अंदर कॉम्प्लिकेशन है उनको भी सॉल्व कर ले और एक्सपेंस भी साथ में पे किए जाएंगे ताकि वो अपने कारोबार को भी देख ले, अपनी जॉब को भी देख ले, छुट्टी वगैरह ले ले, अर्जेंट तो कोई भी निकल नहीं सकता। तो उसको रीजनेबल टाइम देना ज़रूरी है कि वो कितने दिनों में यहाँ तक ईजीली रीजनेबल पहुँच सकता है। रूल टेन बहुत इंपॉर्टेंट है। आमतौर पर जब कोई witness या जब कोई बंदा कोर्ट में पेश नहीं होता तो हम सिविल दावे के अंदर सोलह दस की कार्रवाई करवाते हैं। सोलह दस की कार्रवाई कैसे होती है? Procedure where witness fail to comply with summon, जहां पर witness जहां पर witness ऑर्डर ऑफ कोर्ट मानने से इनकार कर दे, lawful, without the lawful justification, without the lawfully purpose, without the any justification, any clarification. Court ने समन जारी किया, बंदा कहता जी मैं कोई नहीं जानता, ਵੇਖੀ ਜਾਏਗੀ जो होएगा। तो ऐसी सूरत में जहां पर बगैर किसी लॉजिक के, जस्टिफिकेशन के, क्लैरिफिकेशन के कोई शख्स जानते बूझते समझते हुए कोर्ट का हुक्म मानने से इनकार कर देता है तो वहां पर फिर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई स्टार्ट करने से पहले उसको एक शो काज नोटिस दिया जाएगा। Then show cause note show cause notice देने के बाद उसके वारंट जारी किए जाएंगे, आया वो वारंट बेलेबल है या नॉन बेलेबल, दोनों सूरतों में। अगर वो फिर भी नहीं आता तो उसकी अटैचमेंट ऑफ प्रॉपर्टी का जो प्रोसेस है उसको स्टार्ट कर दिया जाएगा। इसके सब रूल वन टू थ्री के अंदर इन चीज़ों को डिटेल से बताया गया है। पहला तरीका, इसके चाहे आप इंग्रेडिएंट्स बना लें, इसेंशियल्स बना लें, समन किए वो नहीं आया विदाउट जस्टिफिकेशन, समन उसको ड्यूली सर्व भी हो गए, उसकी प्रोक्लेमेशन की जाएगी जैसे कि इश्तिहारी की प्रोक्लेमेशन की जाती है, वो फिर भी नहीं आया, उसके अरेस्ट वारंट जारी किए जाएंगे जो crpc के अंदर प्रोसीजर है, वो फिर भी नहीं आता। cpc के अंदर जो हम कार्रवाई करवाते हैं प्रोक्लेमेशन की और वारंट की, सेम यही वही प्रिंसिपल यहाँ पर हम सोलह दस की कार्रवाई करवाते हैं। सोलह दस की एप्लीकेशन देकर समन किए नहीं आया, प्रोक्लेमेशन करवाई, इश्तिहार अखबार इश्तिहार भी करवाया, उसके घर की दीवारों के बाहर इश्तिहार लगवाया, नहीं आया, वारंट जारी कर दिए, अगर अरेस्ट हो गया तो ठीक है, अगर अरेस्ट नहीं हुआ और फिर भी नहीं आया तो फिर उसकी अटैचमेंट ऑफ प्रॉपर्टी की जाएगी, उसकी जो प्रॉपर्टी मूवेबल है या वो प्रॉपर्टी जो उस कॉस्ट के बराबर, जितनी कॉस्ट कोर्ट समझती है कि ये कॉस्ट इसके लिए काफ़ी है, दस हज़ार बीस हज़ार, उतनी प्रॉपर्टी को जब्त किया जाएगा। कोई उसकी मूवेबल प्रॉपर्टी, बाइक, गाड़ी, कुछ इस तरह की, उसको जब्त करके उसकी कार्रवाई को आगे प्रोसीड किया जाएगा। रूल 11 की कार्रवाई हम तब करवाते हैं जब witness पेश हो जाता है, तो फिर हम जो उसकी अटैचमेंट का प्रोसेस है उसको रिलीज करवाते हैं। If witness appear, attachment may be withdraw. अगर witness कोर्ट में अपीयर होता है और स्पेसिफिकेशन देता है अपनी आकर के जनाब मैं इस वजह से नहीं आ पाया, बारिश थी, जलजला था, तूफान था, आंधी थी, सैलाब आया हुआ था, मुझ तक समन नहीं पहुंचा, या मैं समन मुझ तक पहुंच तो गया लेकिन मैं इन इन वजूहात पर बीमार था, कोरोना था, हेपेटाइटिस ए बी सी सारी बीमारियां थी मुझे, तो मैं कोर्ट में पेश नहीं हो पाया। तो अगर कोर्ट उसके आंसर से सेटिस्फाइड हो तो उसकी जो प्रॉपर्टी को अटैच किया गया है उस, अ, की जो अटैचमेंट है उसको विड्रॉ कर सकता है, वो उसकी विड्रॉ करवाई जा सकती है। Procedure if witness fail to appear, witness या तो अपीयर ही नहीं हो पाता या फिर अगर अपीयर हुआ है तो कोर्ट को जस्टिफाई नहीं कर पाता, यानी कि अरेस्ट के लिए उसको, यानी कि उसको अरेस्ट करके अपीयर करवाया और कोर्ट को जस्टिफाई नहीं कर पाया कि वो क्यों नहीं आ रहा था, तो इस दौरान उसकी जो अटैचमेंट ऑफ प्रॉपर्टी है उसको विड्रॉ नहीं किया जाएगा। Modes of attachment, the provision with regard to the attachment and sale of property in the execution of decree shall so far as they are applicable be deemed to apply to any attachment and sale under this and sale under this order as if the person whose property is so attached were a judgment debtor. जो अटैचमेंट का मूड है, प्रॉपर्टी जो अटैच की गई है उस प्रॉपर्टी को सेल करवाया जा सकता है और उस शख्स के खिलाफ जजमेंट अलग से अनाउंस कर दी जाएगी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की सूरत में, जिसकी प्रॉपर्टी, और वो भी जजमेंट डेप्टर कहलाएगा। जबकि एक जो मेन दावा है वो अलग से चल रहा है, ये उस मेन दावे के साथ supplementary statement, supplementary suit add हो गया, ये उस मेन दावे के साथ सप्लीमेंट्री सूट ऐड हो गया जिसके अंदर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई हुई, अटैचमेंट ऑफ प्रॉपर्टी हुआ और उसके खिलाफ जजमेंट डेप्टर की डिग्री अनाउंस होगी। Rule 14, court may of its own record summon as witness stranger to suit. जैसे कि मैंने आपको स्टार्ट में बताया कि कोर्ट अपने ज़ाती रिकॉर्ड के लिए अपनी मर्जी से अगर चाहे कि दोनों पार्टीज ने एक गवाह को नहीं बुलवाया लेकिन वो गवाह इस दावे को, दावे के अंदर गवाही देकर इस दावे के अंदर एक जान डाल सकता है, रूह फूंक सकता है, तो कोर्ट इंडिपेंडेंटली उस witness को जो कि कोर्ट witness कहलाता है उसको तलब कर सकती है। Rule 15, duty of person summoned to give evidence और प्रोड्यूस डॉक्यूमेंट्स। जिस शख्स को समन दिए गए हैं, समन भेजे गए हैं, ये उसकी ड्यूटी है कि जो भी उसको हुक्म दिया गया है, अगर एविडेंस का तो वो एविडेंस को कोर्ट में पेश करे, डॉक्यूमेंट्स का बोला गया तो डॉक्यूमेंट्स को कोर्ट में पेश करे, अगर उसको एज ए witness गवाही के लिए बोला गया तो कोर्ट के अंदर पेश होकर अपनी गवाही को रिकॉर्ड करवाए। व्हेन दे मे डिपार्ट, जिस witness को नोटिस किया गया वो कब रुखसत हो सकता है? कभी भी रुखसत नहीं हो सकता जब तक कि दावे का फैसला नहीं हो जाता या अदरवाइज कोर्ट में प्रोवाइडेड।
या कोर्ट में अदरवाइज डायरेक्ट, इसके अलावा अगर कोर्ट हुक्म दे दे उसको रुखसत होने के लिए, बात समझ आई इसका मतलब क्या है? एक दफ़ा जो समन कर दी है ना, तो इसका मतलब ये नहीं है कि जब भी कोर्ट ने उसको बुलवाना नए समन करने पड़ेंगे। कोर्ट उसको डेट दे देगी कि जी ये ये पेशी हैं, आपने इन पेशियों पर हाजिर होना है, तो वो हर पेशी पर जब तक ये दावा फाइनल नहीं होता आने का पाबंद है। इसके अलावा कोर्ट कोई और डायरेक्शन, कोई और हुक्म दे दे तो ये एक अलग बात है। फॉर एग्जाम्पल कोर्ट कहते हैं जी आपने आज आए हो और एक और पेशी पर आना है, उसके बाद आपको इजाज़त है आप कोर्ट में ना आना, आप रुखसत हो जाइएगा, आपको कोर्ट में आने की ज़रूरत नहीं। तो ये कोर्ट ने अदरवाइज डायरेक्शन दे दी। बसूरत दीगर यही समझा जाएगा कि जो एक दफ़ा समन उसको दिया है और उसने जो समन की तामील की है, अब जब तक ये दावा मुकम्मल नहीं हो जाता, जो जो तारीख पेशी है वो हर पेशी पर आने पर, वो हर पेशी को आने का मुजाज होगा जब तक ये कोर्ट उसको रिलैक्सेशन नहीं दे देती, कोर्ट उसको माफ़ीनामा या एग्जाम नहीं कर देती। और रूल 17 सब रूल 16 का ही आगे फर्दस देता है कि अगर कोई शख्स हर पेशी पर या जब तक कोर्ट उसको ऑर्डर कर रही है वो नहीं आ रहा, जब तक कोर्ट ने उसको बोला है आने के लिए वो एक दो पेशियों पर आता है और उसके बाद नहीं आता, तो फिर भी उसके ऊपर वही कार्रवाई होगी जो अटैचमेंट ऑफ प्रॉपर्टी की कार्रवाई हमने रूल 10 से 13 तक पढ़ी थी। रूल 18 ऑर्डर 16 का, where only pers-, where any person arrested under a warrant is brought before the court in custody and cannot, owing the absence of parties or any of them, give the evidence to produce document which he has summoned to give or produce। जहां पर किसी शख्स को, किसी witness को जिसको समन किए नहीं आया, फिर उसकी प्रोक्लेमेशन की नहीं आया, फिर वारंट जारी किए, तो वारंट के दौरान पुलिस उसको अरेस्ट करके कोर्ट में जब लेकर आती है, जो डॉक्यूमेंट्स या जो एविडेंस उसने मुहैया करने थे कोर्ट में, वो अगर कोर्ट को मुहैया करता है, देता है, अपनी एविडेंस रिकॉर्ड करवाता है या जो भी कोर्ट, अ, रिक्वायर करती है वो कोर्ट को देता है, तो कोर्ट उसको बेल पर रिलीज़ कर सकती है श्योरिटी बॉन्ड पर। और अगर देन बाद में वो बेल या श्योरिटी बॉन्ड की खिलाफ वर्जी करता है तो कोर्ट उसको डिटेन, कैद कर सकती है। यहाँ पर उस शख्स के ऊपर, उस शख्स के ऊपर पीपीसी 174 का सेक्शन अप्लाई होगा, क्योंकि non appearance of attendance is also a punishable under section 174 PPC. Next section 19, no witness to be ordered to attend in person unless reside within certain limits. कोई भी शख्स को, किसी भी शख्स को समन नहीं किया जा सकता जो पाकिस्तानी हदूद से बाहर रहता है। अब वहाँ पर अगर किसी शख्स की आपने बयानत कलमबंद करने हैं किसी गवाह के, तो उसको आप समन तो नहीं कर सकते। दो ही तरीके हैं, या तो आप ऑर्डर 26 की कार्रवाई करें लोकल कमीशन के तौर के ऊपर, या फिर आप वहाँ की जो कंसर्न कोर्ट है उनसे उसकी एविडेंस को रिकॉर्ड करवा के मंगवा सकती हैं। Rule 20, consequence of refusal of party to give evidence when call, when called on by court. जहाँ पर कोर्ट किसी एविडेंस को या किसी डॉक्यूमेंट्स को मुहैया करने के लिए, मुहैया करने का कोर्ट में हुक्म दे और वो पार्टी आया वो प्लेंटिफ है या डिफेंडेंट है, इनकार कर दे without lawful justification, without lawfully reason, तो वहाँ पर कोर्ट सूट से related respect in suit, suit के तनाजुर में जो भी मुनासिब समझेगी उस पार्टी के खिलाफ फैसला जारी कर सकती है। Rule 21, rule as to witness to apply to the parties. ये जो रूल्स हैं ये witness और पार्टीज दोनों के ऊपर एज ए समन के तौर पर एप्लीकेबल होंगे। Where any party to a suit, जहां पर कोई भी पार्टी दावे की is required to give evidence एविडेंस देना चाहती है और टू प्रोड्यूस डॉक्यूमेंट या कोई डॉक्यूमेंट्स मुहैया करना चाहती है, the provision as to witness, ये प्रोविजन जैसे witness पर shall apply to him, shall apply होगी टू हिम उस पर भी, सो फार एज जहाँ तक मुमकिन है दे आर एप्लीकेबल, ये उस पर एप्लीकेबल हो सकती है, यानी कि पार्टीज़ पर भी और witness पर भी ये प्रोविजन एप्लीकेबल हो सकती है समन की प्रोसीडिंग के लिए, अगर कोई डॉक्यूमेंट्स या कोई कोई डॉक्यूमेंट्स या कोई गवाही पेश करना चाहता है कोर्ट के अंदर। लेक्चर कंप्लीट, आई होप ये लेक्चर आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को सुनने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें। दोबारा हाजिर होंगे किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक मुझे अपने दुआ में जरूर याद रखें। अल्लाह ताला आप सबका हामी नासिर हो। वस्सलाम।